आज की वीडियो में मैं आपके लिए एक ऐसी पे लेटर एप्लीकेशन लेकर आया हूं जिसमें आप क्यूआर कोड को स्कैन करके अपने बैंक अकाउंट में पैसे को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, इस एप्लीकेशन की मदद से केवल की केवल क्यूआर कोड को स्कैन करेंगे और किसी भी बैंक अकाउंट में पैसे को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। एप्लीकेशन का नाम है dakshin pay later, मतलब कि यहाँ पर एप्लीकेशन का नाम dakshin pay later है। और अगर आप इससे अप्लाई करते हैं तो बहुत ही जल्दी आपके लिए लोन मिल जाएगा और दोस्तों कम सिबिल पर आपका लोन भी मिल जाएगा। और किसी भी और दोस्तों यहाँ पर क्या होगा कि अगर आप पैसे को लेते हैं तो आपको किसी भी तरह का चार्ज यहाँ पर देना नहीं होगा। जैसे कि नो पेमेंट चार्ज, मतलब कि आप किसी को पेमेंट करते हैं तो किसी भी तरह का चार्ज नहीं देना होगा। केवल कि दोस्तों ओवर ड्यू हो जाता है तो वहाँ पर चार्ज लग जाएगा, वरना किसी भी तरह का चार्ज देना नहीं होगा। तो इस एप्लीकेशन के बारे में सभी कुछ जानकारी जानने के लिए इस एप्लीकेशन के अबाउट सेक्शन में आ जाना है। यहाँ पर लिखा है दोस्तों now scan and pay using Dakshin Pay shop any time, मतलब कि कह रहे हैं कि dakshin pay later application एक ऐसी एप्लीकेशन है कि एनी टाइम आप किसी भी क्यूआर कोड को स्कैन करके पैसे को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। नीचे आ जाना है, यहाँ पर लिखा है instant credit limits to shop now and pay later, मतलब कि आपको यहाँ पर स्टैंड लिमिट दी जाएगी, क्रेडिट लिमिट जो भी है स्टैंड दी जाएगी। इस एप्लीकेशन के बारे में नीचे आ जाना सभी कुछ जानने के लिए। यहाँ पर क्या क्या बोला गया है, यहाँ पर इसको यूज कैसे करना है इसके बारे में बताया गया है। यहाँ पर दोस्तों आपके लिए अमाउंट कैसे दिया जाएगा इसके बारे में बताया गया है। पाँच सौ रुपये लेके पाँच हज़ार तक का आपके लिए लोन यहाँ पर मिल जाएगा, मतलब कि पाँच सौ रुपये से पाँच हज़ार तक की लिमिट आपके लिए मिलेगी। और दोस्तों आपको यहाँ पर यूज करने का समय क्या दिया गया है, कितना कितने दिन के लिए आपके लिए लिमिट दी जाएगी। जैसे कि एप्लीकेशन एक मंथ के लिए देती है तो आप यहाँ पर कितने दिन के लिए यूज़ कर पाएंगे। तो यहाँ पर इस लिमिट को केवल की केवल आप पंद्रह दिन के लिए दोस्तों यूज़ कर पाएंगे। पाँच मिनट के अंदर पूरी प्रोसेस हो जाएगी। यहाँ पर अप्लाई करने का तरीका क्या है कि दोस्तों आपके लिए एप्लीकेशन को डाउनलोड करनी होगी। डाउनलोड करके यहाँ पर दोस्तों बेसिक डिटेल्स फिल करनी होगी और यहाँ पर जो भी पैन कार्ड वगैरह है वो आपको यहाँ पर मतलब कि अपडेट करना होगा। अगर आपके पास नहीं है तो आपके मोबाइल नंबर से लिंक होना ज़रूरी है। तो एप्लीकेशन को आपके लिए प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद एप्लीकेशन को आपके लिए ओपन करना होगा। ऐसे ही एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाती है, उसके बाद यहाँ पर एप्लीकेशन को आपके लिए ओपन करना होगा। तो यहाँ पर ओपन के ऑप्शन पे मैं क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद मेरे सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आता है। यहाँ पर इन्होंने साफ साफ बोल दिया कि नो पेमेंट चार्ज, मतलब कि किसी भी तरह से आपसे चार्ज नहीं लिया जाएगा और इंटरेस्ट फीस होगी वो भी नहीं ली जाएगी और जो आपके मतलब प्रोसेसिंग फीस वगैरह हिडन चार्ज वगैरह है वो आपसे किसी भी तरह का चार्ज नहीं लिया जाएगा। किसी भी तरह से यहाँ पर चार्ज अगर आपसे जाता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है। तो यहाँ पर एप्लीकेशन कुछ इस प्रकार से ओपन होगी। यहाँ पर आपके लिए गेट स्टार्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपके लिए क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आएगा। यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर इंटर करना होगा। मोबाइल नंबर इंटर करने से पहले किसी भी एप्लीकेशन के टर्म ऑफ कंडीशन को पढ़ना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो यहाँ पर टर्म ऑफ कंडीशन का एक ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपके लिए क्लिक करके टर्म ऑफ कंडीशन को पढ़ लेना है। इसके बाद मोबाइल नंबर इंटर करके कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओ जाएगी चार अंक की, वो यहाँ पर आपके लिए फिल करनी होगी। उसके बाद वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपसे पैन कार्ड का मांगा जाएगा, मतलब कि आपका पैन कार्ड अगर लिंक नहीं है सही तरीके से या लिंक है तब भी आपसे बेसिक डिटेल्स मांग लेते हैं। तो यहाँ पर पैन कार्ड नंबर डाल के यहाँ पर I I confirm this PAN, तो यहाँ पर लिखकर यहाँ पर ये जो बॉक्स आ रहा है इस पर क्लिक करके मतलब कि प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे हम प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर बोल रहा है दोस्तों, यहाँ पर आपका नाम आ जाएगा, फुल नेम जो भी होगा, तो यहाँ पर फुल नेम डाल के यहाँ पर दोस्तों आपके लिए नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपका आधार नंबर मांगा जाएगा, जो आपका आधार नंबर है यहाँ पर डालकर यहाँ पर आई कन्फर्म के ऑप्शन पर क्लिक करके प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं आपके मोबाइल नंबर पर मतलब कि ओ टी पी जाएगी जो आधार कार्ड से लिंक है। अगर आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आपका इसमें अकाउंट नहीं बनेगा, तो आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक होना जरूरी है। तो यहाँ पर आपके लिए ओटीपी डाल लेनी, उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपकी एलिजिबिलिटी को चेक किया जाएगा। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आएगा। आपके लिए अपनी ईमेल आईडी डाल ली है और सेल्फ एम्प्लॉय है तो सेल्फ एम्प्लॉय मतलब कि या, या खाली एम्प्लॉय है तो इस पर खाली हमके लिए क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर सबमिट के ऑप्शन पे जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। आपकी जो भी एप्लीकेशन होगी वो दोस्तों यहाँ पर बोल रहा है thank you for showing interest and Dakshin pay later, मतलब कि पे मतलब और यहाँ पर बोल रहा है your application is under review, मतलब कि आपकी एप्लीकेशन है जो आपने लोन के लिए अप्लाई किया है वो अंडर रिव्यू में चली गई है। अंडर रिव्यू में जाने के बाद आपके सामने क्या होगा दोस्तों, इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। जो भी आपकी लिमिट होगी वो यहाँ पर शो होने लगेगी। और दोस्तों यहाँ पर पोस्ट पे यहाँ पर जो भी इलेक्ट्रिसिटी बिल जो भी है फास्टैग वगैरह है, आप फास्टैग से आसानी से पैसे को निकाल सकते हैं। और यहाँ पर पे पे नाउ के ऑप्शन पर क्लिक करके भी यहाँ पर पैसे को बैंक में ट्रांसफर कर सकते हैं। आई होप मेरे द्वारा बताई गई जानकारी आपके लिए पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।